कॉर्णो वाइरस की महामारी के बीच सायजी गंच पुलिस द्वारा कमाटी बाग बाल भवन के पास जारी की मास्क चेकिंग की प्रक्रिया के दोरान एक नागरिक का मास्क सही धंग से नहीं पहिनने के कारण उसके पास डंड की वसुलात करते हुए बावाल मचा था कॉर्णो वाइरस की महामारी के बीच पुलिस द्वारा लोगों में जगरुता लाते हुए तथा ये संक्रमन ज्यादा नाव पहले उसको ध्यान में रखते हुए मास्क पहनने के साथ तमाम नियमों का अमल करने के लिए अपिल की जाती है तो वहीं आज सयाज जिगंच पुलिस द्वारा कमाटी बाग बाल भवन के पास बीना मास्क पहनने निकलते वैसे वहां चालग और लोगों को पकड़ने के लिए मास्क चेकिंग की प्रक्रिया जारे की थी ऐसे में एक बाइक चालग को बीना मास्क याने की सही ढंका मास्क नहीं पहनने के कारण रोकते हुए बाद उसके पास डंड वसुलात करने के लिए प्रक्रिया जारे की गई तो वहीं मेना मास्क पहने निकले वैसे मेनेशा ने पुलिस के हाथों पकड़े जाने के साथ पुलिस के साथ बत सलुकी करते हुए डंड की वसुलात नहीं करने के लिए अपने बचाओं में भारी बावाल मचाय था तो वहीं दोरान 1.16 के नगर सेवक स्नेहल पटेल भी स्थल पर आ पहुंचते हुए अपने पहचान वाले वैसे मेनेशा को पुलिस का सहियो करने के बदले पुलिस के साथ डंड वसुलात नहीं करने के लिए बवाल मचाते हुए तू-तूमेमे और विवात गटित किया था जिसके बाद आखिरकार पुलिस द्वारा कॉर्परेटर वैसेस नेहल पटेल के बात को मान रखने के साथ मेनेशा के पास सिर्फ एक हजार रुपे की डंड वसुलात करते हुए उसे जाने दिया तो वहीं पुलिस के साथ बद सलुकी करने के बदल कोई भी कानूनन कारेव कोई जारी नहीं की गई थी